अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। तो दूसरी जगह जो हम घूमने के लिए गए थे वो है ग्लोबल विलेज। और मेरे husband कह रहे थे कि पहले ग्लोबल विलेज घूम लेते हैं क्यों क्योंकि ये वीक है जो ग्लोबल विलेज लगा हुआ है, फिर उसके बाद जी ग्लोबल विलेज नेक्स्ट ईयर लगेगा। जब भाई भी भाभी को ग्लोबल विलेज लेकर नहीं गए थे, वो भी हमारे साथ आज फ़र्स्ट टाइम यहाँ पर आई थी। वैसे मैंने पहले देखा हुआ है, जब मैं दुबई रहती थी दो तीन दफ़ा देखा हुआ है, लेकिन भाभी ने आज फ़र्स्ट टाइम ग्लोबल विलेज देखा है। भाभी ने भी बहुत enjoy किया और वो भी पवेलियन घूमी। तकरीबन हम बहुत सारे पवेलियन हमने देखे थे। यहाँ पर हर तरह के कल्चर के लोग आपको मिलेंगे यहाँ पर, और हम सबको देख रहे थे और enjoy कर रहे थे। और हम जल्दी ही यहाँ पर पहुँच गए थे। तो अभी जी ये दिन का ही टाइम था, ये पाँच साढ़े पाँच बजे का ही ये टाइम होगा। तो सबसे पहले जी यहाँ से हमने ली थी टिकट, जो कि तकरीबन 27 दिरहम के अराउंड हमें मिली थी। अब ज़रा थोड़ी सी टिकट महंगी हो गई है, पहले जी टिकट सस्ती थी क्योंकि अब ये फ़िनिश होने वाला है और लास्ट वीक चल रहा है, तो इसलिए। और जो भी दुबई आए वो ग्लोबल विलेज ज़रूर आए। और यहाँ पर जी मुख्तलिफ़ लोगों को देखकर दिल खुश होता है और ख़ुसूसन जी हम बहुत सारे कंट्री घूम लेते हैं Dubai global village में और हर तरह का कल्चर देखते हैं। ख़ुसूसन मैं अमेरिकन पवेलियन, इंडियन पवेलियन देखना चाह रही थी और साथ में ही जी मैं घूमना चाह रही थी, फ़लस्तीन जाना चाह रही थी। यहाँ पर जी मैंने अपनी वीडियो बनवाई थी और पिक्स बनवाई थी और साथ में ही फिर मैंने देखे थे जी कपड़े। और कपड़े जी मैं बस सिर्फ विंडो शॉपिंग ही कर रही थी क्योंकि मैं कपड़े ऑलरेडी इतने सारे लेकर आ चुकी हूँ। लेकिन ये है कि कपड़े बहुत ही खूबसूरत थे, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आए थे और स्टफ़ बहुत अच्छा था यहाँ पर। और ये बुटीक थी और जी लेडीज़ जा रही थी शॉपिंग करने के लिए। और सबसे पहले जी हम तुर्की पवेलियन में गए थे और तुर्की कहते हैं जिसे, तो वहाँ पर हम गए थे और ये बहुत ही बड़ा पवेलियन है और यहाँ पर बहुत मज़ेदार सी स्वीट्स मिल रही थी और साथ में ही जी कुनाफा मिल रहा था और बहुत मज़ेदार खाने पीने की यहाँ पर चीज़ें थी।
और भाई कह रहे थे कि यहाँ से आप स्वीट्स ले लो, क्योंकि जी हमें यहाँ की स्वीट्स पसंद हैं, ख़ुसूसन मेरी बेटी को। मुझे तो इतनी नहीं है, लेकिन मेरी बेटी जी ये स्वीट्स पसंद करती है यहाँ के। यहाँ पर ज्वेलरी बहुत अच्छी थी, भाभी यहाँ पर ज्वेलरी देख रही थी और यहाँ पर जी अरबी कुनाफा बहुत अच्छा मिल रहा था। उसके बाद जी हम आ गए थे यूएई पवेलियन के सामने, लेकिन हम अंदर नहीं गए थे क्योंकि ऑलरेडी हम दुबई आए हुए हैं और दुबई घूम रहे हैं। अब हम जा रहे हैं पाकिस्तानी पवेलियन। पाकिस्तानी पवेलियन भी हम थोड़ी देर गए थे क्योंकि अभी अभी तो हम पाकिस्तान से आए हैं, लेकिन यहाँ के कपड़े बहुत अच्छे हैं, खुसूसन लेदर की जैकेटें बहुत अच्छी हैं यहाँ पर और ये चीज़ें बहुत अच्छी मिलती हैं पाकिस्तानी पवेलियन में। और पाकिस्तानी पवेलियन के बिल्कुल ही सामने ये देखिए जी, ये अरबी स्टाइल में मजलिस बनाई हुई है और यहाँ पर लोग बैठते हैं, यहाँ ऐसे ही सेटअप करते हैं अपने ड्राइंग रूम में। तो वैसे ही उन्होंने कालीन बिछाए हुए थे और आप ख़रीद सकते हैं, यहाँ पर परचेज़ कर सकते हैं ये सब चीज़ें। और जो सीरिया पवेलियन है इसके बिल्कुल सामने ही जी यहाँ पर बच्चे एंजॉय कर रहे थे, प्रोग्राम हो रहे थे यहाँ पर और बच्चे बड़े सब यहाँ पर बैठे हुए थे। हम भी यहाँ पर जी ये जो प्रोग्राम हो रहे थे एंजॉय कर रहे थे और साथ ही फिर हमने ली थी पॉपकॉर्न और पॉपकॉर्न बैठकर हमने खाई थी और साथ साथ जी ये प्रोग्राम एंजॉय कर रहे हैं। और लुबैना तो बहुत ज़्यादा एंजॉय कर रही थी और लुबैना को हम कह रहे थे कि अब चलते हैं, लेकिन लुबैना जी यहाँ से उठने का नाम नहीं ले रही थी। वो कह रही थी मम्मा थोड़ी सी देर बैठते हैं और एंजॉय करते हैं। यहाँ पर ये प्रोग्राम देखने के बाद जी फिर हम नेक्स्ट पवेलियन की तरफ जा रहे थे कि रास्ते पे लुबैना को फिर कोई दिलचस्प चीज़ नज़र आ गई थी और वो देखने लग गई थी। और ये एरिया बहुत ज़्यादा इंटरटेनमेंट एरिया है, यहाँ पर आपको बहुत कुछ देखने को मिलेगा। यहाँ पर जी बच्चों को लेकर आए हुए थे पेरेंट्स और वो अंदर से भी दिखा रहे थे, लेकिन जी हम अभी और पवेलियन जाना चाह रहे थे तो इसलिए जी हम यहाँ थोड़ी सी देर ही रुके थे। यहाँ पर थोड़ी देर रुकने के बाद जी हम चले गए थे जापान पवेलियन में, तो वहाँ।
वहाँ जी बहुत ज़्यादा दिलचस्प आपको चीज़ें मिलेंगी देखने को। तो जापान पवेलियन भी बहुत ही खूबसूरत बना हुआ है। हर कंट्री का पवेलियन जी एक दूसरे से ज़्यादा खूबसूरत है। तो जिस भी हम पवेलियन में जाते थे तो कहते थे ये ज़्यादा खूबसूरत है, फिर जब हम नेक्स्ट पवेलियन में जाते थे तो फिर कहते थे कि ये खूबसूरत है। हर पवेलियन बहुत ही खूबसूरत बने हुए हैं। और इसके सामने ही जी थाईलैंड का ये देखिए जी पवेलियन है। जापान के पवेलियन में आते साथ ही जी मेरी बेटी घुस गई थी स्टेशनरी वाली जगह पर और वहाँ पर जी वो पेन देख रही थी, बॉल पेन यहाँ पे बहुत ही अच्छे पड़े हुए थे और बहुत ही वैरायटी थी यहाँ पर। जापानी क्रॉकरी भी मुझे बहुत पसंद आ रही थी। आगे जब मैंने क्रॉकरी देखी थी तो उनकी क्रॉकरी मुझे बहुत पसंद आई थी। बहुत यूनिक सी क्रॉकरी थी। मैंने तो बहुत जी जैसे लेडीज़ की आदत होती है कि वो क्रॉकरी ज़रा देखती हैं तो देखी थी तो मुझे बहुत पसंद आ रही थी। और यहाँ पर जी मेरी बेटी मोशी आइसक्रीम ट्राई कर रही है तो वो मैं उसे लेकर दे रही थी यहाँ पर और वो सबको टेस्ट करवा रही थी और मोशी आइसक्रीम उसे पसंद आई थी। और रात के टाइम जी global village ज़्यादा खूबसूरत लगता है, बहुत ज़्यादा रोशनियाँ होती हैं यहाँ पर और इसकी खूबसूरती देखने की होती है global village की रात के टाइम। इसके बाद जी फिर हम गए थे इंडियन पवेलियन और मैंने इंडियन पवेलियन ज़रूर जाना था और उसके सामने ही जी फ़लस्तीन का पवेलियन है वो था और फ़लस्तीन के पवेलियन में भी हम बाद में गए थे। इंडियन पवेलियन में जैसे ही हम गए हैं तो वहाँ पर जी जो हैंड बैग पड़े हुए थे वो मुझे बहुत पसंद आ रहे थे। तो वहाँ पर जी सब बैठे हुए थे और बैठकर खाना पीना एंजॉय कर रहे थे। हैंड बैग जो है उनके ऊपर मुख्तलिफ़ काम हुए हुए थे, शेल्स का काम हुआ हुआ था और साथ में ही तारे, मोती और जी दबके का काम हुआ हुआ था, बहुत ही खूबसूरत पड़े हुए थे। और इसके बाद जी जैसे ही हम आगे गए हैं तो वहाँ पर जी कोई शो हो रहा था, प्रोग्राम हो रहा था वहाँ पर। स्कूल के जी गर्ल्स और बॉयज़ जी परफॉर्मेंस दे रहे थे।
जब हम पाकिस्तानी पवेलियन गए थे तो वहाँ इंडियन लोग बहुत आए हुए थे, तो इंडियन पवेलियन में पाकिस्तानी लोग बहुत आए हुए होते हैं। उन्हें हमारा कल्चर पसंद आ रहा होता है, हमारे कपड़े बहुत पसंद आ रहे होते हैं इंडियन लोगों को, जो हमारे इंडियन बहन भाई हैं। और जी इसके साथ ही हम उनका कल्चर देख रहे होते हैं, तो इसलिए हमें भी इंडियन पवेलियन में आने का शौक़ होता है। और ये बच्चियाँ जो है इंडियन कल्चर अपना प्रमोट कर रही हैं। और यहाँ से जी दोबारा हम वो प्रोग्राम देखने चले गए थे, क्योंकि मेरी बेटी कह रही थी कि मैंने थोड़ा सा और प्रोग्राम देखना है यहाँ पर बैठकर।
दिखा रहे हैं ऐसे टॉय शॉप बंद किया तो पीछे टॉयज वो होने लगे हैं।
थोड़ी सी देर जी यहाँ पर मेरी बेटी ने प्रोग्राम एंजॉय किया था। उसके बाद जी फिर हम आ गए थे के एफ़ सी, और ये हमारा डिनर का टाइम हो रहा था और हमने यहाँ पर के एफ़ सी इंजॉय की थी। साथ में ही पिज़्ज़ा हट था, तो मैं बेटी को कह रही थी कि आज हम पिज़्ज़ा हट का पिज़्ज़ा खाते हैं, लेकिन बेटी कह रही थी कि नहीं मैंने के एफ़ सी खाना है, तो जी फिर हमने के एफ़ सी ही लिया था। के एफ़ सी खाने के फ़ौरन बाद ही फिर मेरी बेटी ने कॉफ़ी पीनी थी स्टारबक्स से, तो वो यहाँ पर मामू को कह रही थी कि आप मुझे यहाँ से कॉफ़ी पिलाएं, क्योंकि उसके मामू ने कहा था कि मैं आपको स्टारबक्स से कॉफ़ी पिलाऊँगा। अच्छा जी, ये था मेरा आज का व्लॉग। इसके साथ ही मैं चाहती हूँ इजाज़त। इंशाअल्लाह ताला आपको मिलूँगी जल्द ही नेक्स्ट व्लॉग में। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।